हाई फ्रेंड्स मैं हूँ पारूल मेरे चैनल घरसंसार में आपका स्वागत हैं आमले का तेल बनाने के बाद बच्चे हुए वेस्ट के गटागट बनाना आपको बता रही हूँ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाने के बाद और को ऑप्शन दबाना ना भूले आज मैं आपको आवले की गटागट बनाना बता रही हूँ वो भी जो हमने तेल बनाया था आवले का उसका जो हमारा वेस्ट निकला था उसी साज मैं आपको बनाना बता रही हूँ मैंने आधा कप इस तरह से जो हमारा वेस्ट निकला था इसे लिया है आधा कप इस के इंदर में ग्रेटेट गुल डाल रहे हूं इसी का टेस्ट बढ़ाने के लिए इसी के इंदर आधा चमबच में कश्मीरी लाल मिल्ची डाल रहे हैं आधा चमबच अमचूर का पाउडर वन फॉर टी स्पून काला नमक हाफ टी स्पून चाट मसाला वन फॉर टी स्पून भूना हुआ जीरा वन फॉर टी स्पून सेंधा नमक इसा आप अच्छे से मिक्स करने जेए मिक्स करने के जिसतर से आठा गूते हैं असाप तरह से इसे कूध थिए ताकि सारी चीजे सारे मसाले यह हमारी एक साथ पर एक सार हो जाएगे बिल्कुल आसानी से यह बाइंड हो जाएगा कोई दिक्कत हमें नहीं आएगे बिल्कुल यह जिस तरह से आटा रहता है उस तरह से हमारा होगे काफी अच्छी से मिने इसे भूथ लिया है मैंने इस शबकर का बोडा लिया है इस तरह से आप थाली के अंदर इसे अच्छी से फेला दीजिए चोटी-छोटी से इसकी लोईया बनाएगे कि बिल्कुल आसानी से हमारा बन जाता है इसे आप शबकर के बोरे में डालते जाएगे ताकि यह आपस में चिपकेगी भी नहीं और चिपचीपी भी नहीं होगी मैंने गुड डाला है गुड के जगे आप शबकर का बोरा भी इसमें एट कर सकते हैं पस इसी तरह से सारी गटा-गट में बना के तयार कर लोगी इस तरह से मैंने सारी बना के तयार कर लिए, इसे आप इस तरह सहे ला दिए, उसके बाद इस आप एक दिन खुली पंक्री की हवा में से रख दीजिए, उसके बाद शपकर का जुबूरा रहेगा उसी के साथ ही आपको किसी भी एर्टाइड डिब्बे में से भर कर स्टोर कर यह बिल्कुल भी हमारी खराब नहीं होगी, इसे आप एक सि दो हपते तक स्टोर करके रख सकते हैं, ज्यादा लंबे समें तक स्टोर नहीं करना है, इसे आपको में तोड कर दिखाते हैं, देखे किते सॉफ्ट एंदर्स हैं, बिल्कुल यह आसानी सा हमारी तोट रही है, इसे अगर बांदेंगे तो बढ़न बिचाएंगे, क्योंकि इसमें कुछ भी ऐसा नहीं डाला जिससे गड़क होगी, देखे वापस हमारी गटागट यह बनके तयार हो चुटी है, बिल्कुल वेस्ट जो चीजती हमारी जिसें यूज में नहीं लेते, उसे कितनी बढ़ि तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, जादा से जादा शेयर कीजिएगा, प्लिस कमेंट करना बिल्कुल न भूले, थैंक यू